यह नवरात्री की पहली रात है, यह रात और यह दिन, यह आने वाला दिन, इश्वर की स्त्री प्रकृती को समर्पित है, दुर्गा, लक्ष्मी और सरस्वती को स्त्री प्रकृती के तीन आयामों के प्रतीकों के रूप में इस्तमाल किया जाता है, वे अस्तित्व के तीन मूलभूद गुनों तमस, रजस और सत्व का प्रतीक भी हैं। तमस का अर्थ है निश्क्रियेता, रजस का अर्थ है क्रिया, जुनून, सत्व, एक तरह से सीमाओं को तोड़ना, विलीन होना, पिघलना और एक हो जाना। इन तीन खगोलिये वस्तुओं में, जिनसे हमारे शरीर की रचना बहुत गहराई से जुड़ी है। धर्थी, सूर्य और चंद्रमा, इन में धर्थी मा को तमस माना जाता है। सूर्य रजस है, चंद्रमा सत्व है। जो लोग शक्ती की, अमर्ता की, ताकत की इच्छा करते हैं। वे स्त्री प्रक्रीति के उन रूपों की पूजा करते हैं, जिन्हें तमस कहा जाता है। जैसे काली, या धर्थी माता, जो लोग धन दौलत की, जुनून की, जीवन की। और भौतिक दुनिया के तमाम दूसरे उपहारों की इच्छा करते हैं। वे कुद्रती तौर पर स्त्री प्रक्रीति के उस रूप की कामना करते हैं, जिसे लक्षमी कहा जाता है। या सूरे। जो लोग ग्यान की, बोध की, परे जाने की, शरीर की अमरता नहीं, बलकि नश्वर शरीर की सीमाओं से परे जाने की इच्छा करते हैं। वे स्त्री प्रक्रीति के उस आयाम की अकांशा करते हैं, जिसे सत्व कहा जाता है। जिसका प्रतीक है सरस्वती या चंद्रमा। ये तीनों अगले तीन दिन एक एक करके आएंगे। इसे इस रूप में विवस्थित किया गया है क्योंकि आखिरकार हम धर्ती से ही निकलते हैं। और हम एक सक्रिय जीवन जी सकते हैं, जिसे रजस कहते हैं, देवी की दूसरी प्रकृती। तीसरा, आपके रास्ते में आभी सकता है और नहीं भी। अगर आपको उन्हें अपने अंदर लाना है, तो आपको प्रयास करना होगा। वरना वो आपके अंदर नहीं उत्रेंगी। जिन लोगों को ये नहीं पता, लिंग भेरवी की प्रान प्रतिष्ठा तीन मूलभूत चक्रों के साथ की गई है। ध्यान लिंग में सातों चक्र हैं, उनमें सिर्फ तीन चक्र हैं जो तमस, रजस और सत्व के तीन आयामों का प्रतीक है। तमस प्रिथवी की प्रकृती है। और आज उनका दिन है। और वही जनम देती है। गर्ब की जो अवदी हम कोख में बिताते हैं वो समय तमस है। ये अवस्था लगबग शीत निद्रा जैसी होती है। मगर विकास होता रहता है। तो तमस प्रिथवी की आपके जनम की प्रकृती है। जैसे ही आप बाहर आते हैं, आप सक्रिय हो जाते हैं, रजस शुरू हो जाता है। अगर आप परियाप्त जागरुक हुए या परियाप्त खुश किसमत हुए तो सत्व आपको छुएगा वरना रजस का रंग ऐसा है कि जब तक सब अच्छा चलता रहता है, वो अच्छा रहता है जैसे ही बुरा सिलसिला शुरू होता है, रजस बहुत ही जादा बुरा हो जाता है तो इन नौ दिनों में सबसे बढ़कर जीवन के हर पहलू को उत्सव के रूप में मनाना, ये सबसे महत्वपून है अगर आप हर चीज़ को उत्सव के रूप में लेते हैं, तो आप जीवन को लेकर गंभीर ना होते हुए भी पूरी तरह जुड़े होना सीख लेते हैं अभी जादा तर इनसानों के साथ समस्या ये है कि अगर उन्हें कोई चीज महत्वपून लगती है, तो वे उसे लेकर बहुत गंभीर हो जाएंगे अगर उन्हें लगता है कि वो उतना महत्वपून नहीं है, तो वे उसे लेकर लापरवा हो जाएंगे उसमें जरूरी भागीदारी नहीं दिखाएंगे ये सही तरीका नहीं है सही रास्ता जीवन का रहस से बस यही है हर चीज को बिना गंभीर हुए देखना मगर पूरी तरह जुड़े रहना किसी खेल की तरह यही वज़़ है कि जीवन के सबसे गहन पहलूँ का उत्सव मनाया जाता है ताकि आप उसे चूके नहीं अगर आप गंभीर हैं तमिल भाषा में या अंग्रेजी में भी वो बहुत गंभीर स्थिती में हैं का मतलब आपको पता है कि अगला कदम किधर होता है और धेर सारे लोग गंभीर स्थिती में हैं उनके साथ सिर्फ एक ही चीज होती है जिसकी कोई अहमियत है बाकी चीजें उनसे कत्रा कर निकल जाएंगी क्योंकि जिस चीज को वे गंभीर नहीं मानते वे उसमें भागेदारी और समर्पन नहीं दिखा पाते सारी समस्य बस यही है तो आज वो दिन है आप धर्ती पर बैठे हैं आपको बस उनके साथ एक होकर रहना सीखना चाहिए आप वैसे भी उनका एक हिस्सा है जब उनकी मर्जी होती है केवल तभी वे आपको निकालती है जब वे चाहेंगी वो आपको खीच लेंगी तो जो पूरी तरह निश्क्रियता थी वो गतिशील रजस बन गई है यह जीवन शायद सभी सिमाओं के परे चले जाए या शायद उसी चीज में वापस चले जाए दुरगा लक्ष्मी, दुरगा लक्ष्मी सरस्वती कभी नहीं हुई इसका मतलब है कि आप चक्कर लगा रहे हैं आप जाल में फसे हैं जीवन मृत्यू, जीवन मृत्यू, जीवन मृत्यू दूसरे आयाम का आना भी बाकी है ये दोनों तो वैसे भी होंगे जो निश्क्रियता के अवस्था में हैं वो रजस और सक्रियता की स्थिती में आएगा और फिर कुछ समय के लिए वापस निश्क्रियता की अवस्था में और फिर सक्रियता की अवस्था में चला जाएगा ये एक व्यक्ति के रूप में आपके साथ हो रहा है ये पृत्वी के साथ हो रहा है ये आकाश गंगा के साथ हो रहा है, ये पूरे ब्रहमांड के साथ हो रहा है, वो निश्क्रियता की स्थिती में जाकर फिर सक्रिये होता है और फिर निश्क्रियता की अवस्था में चला जाता है, मगर महत्वपून चीज ये है कि इसमें इस चक्र को तोड़ने और परे जान तो देवी के इन तीन आयामों की भैरवी या लिंग भैरवी के रूप में प्रतिष्ठा की गई है। परे जाने की आकांशा है। तो नवरात्री इसके साथ शुरू होती है। ये न सिर्फ एक शांदार प्रतीक है, बलकि ये उर्जा के स्तर पर भी सच है, हर महीने। सिर्फ साल में एक बार नहीं। अमावस्या के बाद हर महीने पहले तीन दिन ऐसे होते हैं। अमावस्या निश्क्रियता की अवस्था है, जिसमें पाचो तत्व अपने अंदर एक तरह के एकी करन से गुजरते हैं। अगला दिन हलकी निश्क्रियता का होता है, फिर वो सक्रिये होता है, इसके बाद परे जाने की गुंजाईश होती है। चंद्रमा प्रकट होने लगता है। जो निश्क्रियता की अवस्था में और उसके बाद सक्रियेता और उल्जन की अवस्था में था, उसने अब परे जाने की एक संभावना खोली है। ये हर महीने हो रहा है। ये महीना कुछ अधिक स्पष्ट होता है, क्योंकि ये अमवस्या साल की दूसरी अमवस्याओं से अधिक स्पष्ट थी। सभी बारह या कभी-कभी तेरा अमवस्याओं में से ये सबसे शक्तिशाली होती है। जो कल थी, आज पहला दिन है, आज दुर्गा या काली का दिन है। नवरात्री का आनंद लें और उसका लाब उठाएं। जो लोग कुछ खास तरह की साधना कर रहे हैं, जैसे ब्रह्मचारी और कुछ दूसरे लोग, उनके लिए किसी भी दिन से कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर बाकी लोगों के लिए ये माइने रखता है। प्रकृती हमें जो छोटे-छोटे सहारे देती है, उनका लाब उठाना अच्छी बात है। अपनी खुद की शक्ती के साथ आगे बढ़ना असंभव नहीं है। लेकिन जादा लोग ऐसा नहीं कर पाए हैं, बस इतना ही। तो इन नौ दिनों का लाब उठाएं। अगर आप इन नौ दिनों के लिए यहां हैं, तो कृपया उसका लाब उठाएं। आपको देवी के साथ थोड़ा समय बिताना चाहिए। इन नौ दिनों में ऐसा करना बहुत अच्छा होगा। कर दो करते हैं, विजय दो देताना चाहिए। झाल को मिएास आपको दूचाना चाहिए। झाल झाल